A rocket is launched from a platform. एक रॉकेट को लॉन्च किया गया अपने प्लेटफॉर्म से। Its height in metres x seconds after the launch is modelled by. अब यहाँ पे ये जो एक्सप्रेशन दिया हुआ है ये हमको बता रहा है कि कैसे कैसे ये जो रॉकेट है उसकी हाइट चेंज हो रही है x के साथ। और x हमारा क्या है, x हमारा यहाँ पे टाइम शो कर रहा है कि जैसे जैसे टाइम बढ़ते जा रहा है वैसे वैसे उसकी हाइट में, जो कि यहाँ ये h of x शो कर रहा है, उसमें कैसे चेंज आ रहा है। और फिर यहाँ से हमसे हमसे कुछ सवाल पूछे गए हैं। तो पहले तो मैं चाहूँगा कि आप इस वीडियो को पॉज कर दें और इसे एक बार सोचें, इसे बनाने की कोशिश करें, इसे ड्रॉ करें और फिर इन सवालों का जवाब दें। तो मुझे लगता है आपने तो थोड़ा तो दिमाग लगाया ही होगा। चलिए अब हम इसे मिल के देखते हैं। तो सबसे पहले तो हम सवालों तक पहुँचने से पहले हम एक बार इसका ग्राफ बनाने की कोशिश करते हैं कि आखिर ये दिख कैसा रहा है, क्योंकि है तो ये भी एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन ही। अगर मैं इसको इससे मल्टीप्लाई करूँगा तो एक्स स्क्वायर का टर्म मुझे मिल जाएगा, तो एक क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन मुझे मिल जाएगा जो कि मुझे एक पैराबोला दे देगा, पैराबोला, पैराबोला। और हालाँकि अगर आप रॉकेट की बात, अगर आप रॉकेट को ध्यान से सोचें भी थोड़ा बहुत, अगर एक रॉकेट को लॉन्च किया जाता है तो वो कुछ ऐसे जाके ऐसे गिरेगा, तो ये भी एक पैराबोलिक पाथ ही फॉलो करेगा, एक पैराबोलिक शेप का ही होगा, इसलिए हम इसको इस एक्सप्रेशन से कनेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए पहले तो हम इसका ग्राफ बनाते हैं कि ये कैसा होगा। तो पहले देखते हैं कि ये एक्स एक्सिस को कहाँ कहाँ पे कट करेगा। तो जहाँ भी एक्स एक्सिस को कट करेगा वहाँ पे इसके y कोऑर्डिनेट्स ज़ीरो होंगे, y ज़ीरो होगा, y ज़ीरो हो गया, इसका ये मतलब हो गया कि negative four times x plus two times x minus eighteen मेरा ज़ीरो के बराबर है। अब अगर ये ज़ीरो है तो नेगेटिव फोर तो खैर एक कांस्टेंट है, ये तो कोई रोल प्ले नहीं करेगा यहाँ पे। इसको ज़ीरो करने के लिए या तो इस x प्लस टू को ज़ीरो होना होगा या तो x माइनस एटीन को ज़ीरो होगा, होना पड़ेगा। अब अगर x प्लस टू ज़ीरो है तो इसका ये मतलब हुआ कि अगर x प्लस टू मेरा ज़ीरो हो जाए तो यहाँ से x की वैल्यू नेगेटिव टू आ जाएगी, या फिर अगर मेरा x माइनस एटीन ज़ीरो के बराबर है तो यहाँ से x की वैल्यू 18 के बराबर आ जाएगी। यानी हमें दो कोऑर्डिनेट्स क्या मिल गए, एक हो गया नेगेटिव टू, जब x की वैल्यू नेगेटिव टू हो तो y मेरा ज़ीरो, दूसरा हो गया x की वैल्यू जब 18 हो तो y ज़ीरो। तो नेगेटिव टू कॉमा ज़ीरो और एटीन कॉमा ज़ीरो, ये दोनों पॉइंट्स है जहाँ पे ये पैराबोला शेप, ये इसकी जो एक्सिस की जो ग्राफ होगी वो एक्स एक्सिस को कट करेगी। तो हम एक रफ स्केच यहाँ पे कुछ बना लेते हैं, एक रफ डायग्राम कुछ बनाए तो मान लेते हैं negative two, negative two comma zero यहाँ पे है और एटीन कॉमा ज़ीरो मान लीजिए कुछ यहाँ पे है, एटीन कॉमा ज़ीरो। तो इन दोनों पॉइंट से ये पैराबोला पास हो रहा है।
उसके अलावा उसके अलावा अब इसका मुँह किधर की तरफ खुला होगा, ये ऊपर की तरफ ऐसे होगा या फिर ऐसे होगा, तो खैर वो तो हम यहाँ भी देख सकते हैं, लेकिन चूँकि एक रॉकेट है तो तो सिंपल सी बात है कि ऐसे ही कुछ लॉन्च हुआ होगा। लेकिन खैर चलिए पहले अब हम इसका ग्राफ ड्रॉ करते हैं, तो हम इस चीज़ को मैथमेटिकली देखते हैं। तो जो इसका एक्सिस ऑफ सिमेट्री होगा वो दोनों इन एक्स इंटरसेप्ट्स के बीचों बीच लाई करेगा, यानी नेगेटिव टू कॉमा ज़ीरो और एटीन कॉमा ज़ीरो के बीच वाली पॉइंट कहाँ पे होगी। तो इस नेगेटिव टू और एटीन का अगर हम एवरेज ले लें, बीच का पॉइंट की हम बात करें तो negative two plus eighteen by two ये होता है eighteen minus two sixteen by two, यानी कि एट के बराबर। तो एट कॉमा ज़ीरो कुछ मान लेते हैं यहाँ पे है, यहाँ पे है कुछ एट कॉमा ज़ीरो, ये ये मेरा ये eight comma zero, eight comma zero इसका इसका मिडल पॉइंट हो जाएगा, जो एकदम बीच में होगा, जो यहाँ से जितनी दूरी इसकी होगी वो सेम दूरी होगी यहाँ से यहाँ तक, वो 10 यूनिट के बराबर और ये भी 10 यूनिट के बराबर। तो यहाँ से मेरा एक्सिस ऑफ सिमेट्री पास करेगा इस पैराबोला का, ठीक है। अब वर्टेक्स भी इस एक्सिस ऑफ सिमेट्री पे ही लाई करता है और इस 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 एक्सिस ऑफ सिमेट्री की एक्स वैल्यूज तो हमेशा 8 के ही बराबर होंगी। तो चले 8 हम यहाँ पे डाल के y वैल्यू पता कर लेते हैं। तो h of h of eight क्या होगा, negative four times eight plus two times eight minus eighteen के बराबर, और ये वैल्यू हो जाएगी negative four times eight plus two होता है ten times eight minus eighteen यानी कि नेगेटिव टेन। तो ये हो गया negative negative positive, four times hundred यानी कि फोर हंड्रेड के बराबर। यानी क्या इसका ये मतलब हुआ कि जब x की वैल्यू 8 हुई, यानी कि 8 हमारा सेकंड से 8 सेकंड पे इसकी हाइट, ये जो रॉकेट है वो 400 मीटर्स ऊपर चला जाएगा। तो यहाँ पे, यहाँ पे कहीं, यहाँ पे 400, 400 मीटर्स, तो ये 8,400 इसकी वर्टेक्स हो जाएँगी। तो अब हम इसकी एक शेप ड्रॉ कर सकते हैं, एक रफ स्केच ड्रॉ कर सकते हैं। तो चलिए वो ड्रॉ करते हैं। तो ये कुछ, ये कुछ ऐसा होगा। माफ़ कीजिएगा मैं थोड़ा सा अच्छा ड्रॉ नहीं कर पा रहा हूँ, लेकिन एक रफ आइडिया हमको मिल जाएगा कि हाँ ये किस शेप का पैराबोला होगा। ये कुछ ऐसा पैराबोला हो जाएगा, ठीक है। एक बार हमने अब ये ड्रॉ कर लिया, अब हम इन सवालों को पढ़ते हैं और जवाब देने की कोशिश करते हैं। तो पहला सवाल हमसे ये पूछा गया है कि what is the height of the rocket at the time of launch. Launch होते समय सबसे शुरुआत में इस, इस रॉकेट की हाइट कितनी थी, मतलब कि कितनी हाइट से इसको लॉन्च किया गया।
तो जब शुरुआत हुई टाइम ऑफ लॉन्च, तो टाइम तो हमारी शुरू ही हुई होगी। उस समय हम x को ज़ीरो रख सकते हैं क्योंकि तभी तो हमारी शुरुआत होगी ज़ीरो से, फिर आगे धीरे धीरे टाइम बढ़ता जाएगा, one second, two second, three second जो भी होगा, लेकिन शुरुआत तो हमारी x इक्वल्स टू ज़ीरो से ही होगी। तो अगर हम अगर हम इस इस एक्सप्रेशन में x की वैल्यू ज़ीरो डाल दें तो जो हाइट हमें यहाँ पे मिलेगी वो हमें ये बता देगी कि इनिशियल हाइट, जिस हाइट से इस रॉकेट को लॉन्च किया गया था वो कितनी थी। और यहाँ भी एक्चुअली देखें तो x ज़ीरो मेरा यहाँ पे होगा, इस ये जो y एक्सिस है इस y एक्सिस के अलोंग मेरा x हमेशा ज़ीरो होगा, ये मेरे y एक्सिस, यहाँ पे x हमेशा ज़ीरो है। तो ये हाइट बेसिकली हमको पता करनी है, ये वाली हाइट ये कितनी है, ये हमको बता देगा कि इस हाइट से इस हाइट से इस रॉकेट का रॉकेट का लॉन्च हुआ है। यहाँ पे इस हाइट से ये रॉकेट लॉन्च हुई है। तो वो करने के लिए हम x को ज़ीरो डाल देते हैं। तो जैसे ही हम यहाँ पे x को ज़ीरो डाल देंगे तो मेरी h h at x equals to zero वो हो जाएगी negative four times zero plus two times zero minus eighteen, और इसकी वैल्यू क्या होगी, नेगेटिव फोर टाइम्स अब zero plus two, zero plus two हो जाएगा टू, और ज़ीरो माइनस एटीन हो जाएगा नेगेटिव एटीन के बराबर। नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव हो गए तो ये हो जाएगा four times eighteen times two होता है मेरा एट टू ज़ा सिक्सटीन, वन कैरी, टू वन ज़ा टू और थ्री, फोर टाइम्स थर्टी सिक्स, फिर सिक्स फोर ज़ा twenty four, two carry, four three ज़ा twelve, thirteen, fourteen, one forty four metres. यानी कि ये जो हाइट है यहाँ पे ये one forty four, one forty four metres हो गया, यानी कि इसके कोऑर्डिनेट्स हो जाएंगे zero comma one four four, यानी कि इसको 144 मीटर के लेवल से ही लॉन्च किया गया था, ये जो हाइट है यहाँ पे। ठीक है, तो ये हमें पता चल गया। आगे बढ़ते हैं। How many seconds after launch will the rocket hit the ground. अब यहाँ से रॉकेट लॉन्च हुआ, लॉन्च होते होते ऐसा पाथ फॉलो किया, कुछ हाइट पे ऐसे गया और फिर ऐसे जाके ग्राउंड पे आके गिर गया। तो हमसे पूछा गया कि जब वो यहाँ पे ग्राउंड पे गिरा तो कितना टाइम हो रहा था, कितने टाइम बाद वो गिरा। यहाँ पे एक्स ज़ीरो था, यहाँ से शुरुआत हुई और यहाँ पे अगर मैं देखूँ तो यहाँ पे एक्स कोऑर्डिनेट है मेरा 18, यानी कि जब x की वैल्यू 18 होती है तो y ज़ीरो हो जाता है मेरा, इस एच एक्स की वैल्यू ज़ीरो हो जाती है। At at x equals to 18 seconds, 18 seconds y और h ऑफ एक्स, ये जो मेरा हाइट दिया हुआ है जिसका जो जिसको इस एक्सप्रेशन से रिप्रेजेंट किया गया है, इसकी वैल्यू ज़ीरो हो जाती है। अब वापस से ग्राउंड पे गिरने का यही तो मतलब है कि मेरी हाइट ज़ीरो हो जाए, ग्राउंड के रिस्पेक्ट में जो मेरी हाइट हो वो ज़ीरो हो जाए, ये जो ग्राउंड लेवल है मेरा ये ज़ीरो हो जाए। शुरुआत हमने की थी 144 मीटर से, लेकिन जब उसको ग्राउंड पे गिरना है तो हाइट ज़ीरो होनी चाहिए, और वो ज़ीरो कब हो रहा है? 18 सेकेंड्स में, क्योंकि इसी तरीके से हमने ग्राफ ड्रॉ किया था तो हमें पता है। तो 18 सेकेंड्स के बाद 18 सेकेंड्स के बाद ये जो रॉकेट है वो ग्राउंड पे हिट कर जाएगा। अब आपके मन में अगर ये सवाल उठ रहा है कि x की वैल्यू हमने नेगेटिव टू क्यों नहीं ली, 18 क्यों नहीं ली, क्योंकि नेगेटिव टू और 18 दोनों पे हमारी हाइट तो ज़ीरो ही है, यानी y की वैल्यू ज़ीरो है, लेकिन टाइम तो हम नेगेटिव नहीं ले सकते हैं। टाइम नेगेटिव कैसे हो सकता है? टाइम तो पॉजिटिव ही होगा, इसलिए हमने नेगेटिव टू को हटा के सिर्फ 18 सेकेंड्स लिया, हमने सिर्फ 18 सेकेंड्स की बात की। और वैसे भी जब लॉन्च हो रहा था, एक्स जब ज़ीरो था, तो रॉकेट की पोजीशन यहाँ थी, रॉकेट की शुरुआत यहाँ से हुई और वो यहाँ पे जाके गिरा, इसलिए 18 सेकेंड्स बाद वो ग्राउंड पे गिर जाएगा। How many seconds after being launched will the rocket reach its maximum height? अब रॉकेट इस पाथ को फॉलो कर रहा है, यहाँ से उसने शुरुआत की और यहाँ पे जाके ये अपने वर्टेक्स पे पहुँच गया। अब हमको पता है कि वर्टेक्स एक पैराबोला का मैक्सिमम या मिनिमम पॉइंट होता है। अब चूँकि ये पैराबोला नीचे की तरफ खुला हुआ है तो ये वर्टेक्स इसका मैक्सिमम पॉइंट होगा सबसे ऊपर। अब यहाँ से जब वो चला तो यहाँ तक पहुँचा, तो यहाँ पे x की वैल्यू है 8, x कोऑर्डिनेट है 8 और y है मेरा 400। यानी क्या, जब x की वैल्यू 8 हो गई, यानी x की वैल्यू जब 8 सेकेंड्स हो गई, यानी कि 8 सेकेंड चलने के बाद वो अपने मैक्सिमम हाइट पे पहुँच गया है, इसके बाद वो गिरना शुरू हो जाएगा। तो यहाँ पे वो x equals to eight seconds पे, 8 सेकेंड बाद वो अपनी मैक्सिमम हाइट पे पहुँच जाएगा। What is the maximum height? अब मैक्सिमम हाइट क्या है, तो यहाँ पे जो y की वैल्यू है जो कि 400 के बराबर है, जो कि हमको बता रही है कि ये डिस्टेंस कितनी है, ये 400 मीटर्स, ये हो जाएगी हमारी मैक्सिमम हाइट यहाँ पे, यानी कि जो ये रॉकेट है वो मैक्सिमम 400 मीटर्स तक जाएगा। और ये किस इस पोजीशन पे कित, कितने टाइम पे होगा, जब 8 सेकेंड उसको हो जाए होंगे लॉन्च हुए हुए।